आपका मेंटोर ए के सिंह और आज से हम करेंगे लाइब्रेरी की तैयारी, यानी कि लाइब्रेरी की तैयारी करेंगे। क्यों तैयारी करेंगे आपको सबको पता है। nvs में हमने लाइब्रेरी का फॉर्म भर दिया, यानी कि सभी स्टूडेंटों ने लाइब्रेरी का फॉर्म भर दिया है। तो लाइब्रेरी के फॉर्म भरने के बाद अब चाहिए हमें अच्छी तैयारी। तो तैयारी में आपको सीधे सीधे बता देखिए, तैयारी से पहले आपको मैं चीज़ें समझा दूं कि लाइब्रेरी में क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है और क्या कॉन्सेप्ट है। हवा बना रखा है लाइब्रेरी का। बहुत से स्टूडेंट ये कहते हैं लाइब्रेरी चीज़ समझ में नहीं आती। क्यों नहीं समझ में आती? आप लेके चलिए सीधे सीधे, आप कोई भी किताब उठा लीजिए, मैंने ये नहीं कहता कि आप बुक ये लीजिए ये लीजिए, आप ले लीजिए एक्स वाई जेड कोई सी भी किताब ले लीजिए, ठीक है। उसमें आपको लेने हैं ओल्ड पेपर, ठीक है। ओल्ड पेपर वाली जितनी भी किताब मिले, जो मोटी से मोटी किताब हो, और आप एक महीने में पढ़ सकें कम से कम तीन बार, तो तीन बार जो किताब पढ़ सकें वो किताब ले लीजिए। और लाइब्रेरी का ए वन पेज से लेके चार सौ पन्ने तक की किताब मिलेगी मैक्सिमम, तो चार सौ पन्ने आपको सारे पढ़ देने हैं। क्यों पढ़ देने? हिस्ट्री हो गया, ठीक है, हिस्ट्री का जो टी जी टी पी जी टी है, मान के चलिए मैं टी जी टी पी जी टी की बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं पढ़ाता भी हूँ, तो टी जी टी पी जी टी हो गया, पॉलिटिकल हो गया, ठीक है, टी जी टी पी जी टी, ठीक है। अब आती है लाइब्रेरी की बात। लाइब्रेरी भी वही है भाई, लाइब्रेरी में सीधे सीधे ये मान के चलिए रेफरेंस सिस्टम है, यू डी सी है, एल डी सी है, सी सी है। रंगानाथन क्या बदल जाएंगे? सी सी रंगानाथन ने बनाई है, तो रंगानाथन ने जब सी सी बनाई है तो अब ये थोड़ी कि दो हज़ार बाईस में किसी और ने बना दी रंगानाथन के अलावा रंगानाथन का नाम हटा के। तो ये सब चीज़ें रेफरेंस सिस्टम है, रेफरेंस सिस्टम चेंज थोड़ी हो जाएगा। पोस्ट कॉर्ब है, पोस्ट कॉर्ब चेंज थोड़ी हो जाएगा। यानी कि इस लाइब्रेरी का मतलब ही यही है, लाइब्रेरी में जो फर्स्ट लाइन यानी सिलेबस की फर्स्ट लाइन से लेके आखिरी लाइन तक सब सेम रहेगी, ज़िंदगी भर सेम रहेगी। क्यों सेम रहेगी? हाँ, एक कॉन्सेप्ट मान के चलता हूँ मैं, इतने सब चीज़ें हटाते हैं। देखिए एक कॉन्सेप्ट अब लेके चलते हैं। जब आता लाइब्रेरी यानी कि बी लिव की बात आती थी तब बी लिव आता था, अब आता है बी एल आई एस, यानी कि अब ये होता है। दो कॉन्सेप्ट आपको समझने चाहिए, आप अगर बी लिव हो या बी एल एस हो, दोनों कॉन्सेप्ट समझ लो, आज ही कॉन्सेप्ट समझ लो तब आगे तैयारी करना। बी एल आई एस या बी लिव आपने करी है, बी लिव करिए तो आपने एक चीज़ का ये सोचा होगा कि हमारे टाइम पे कंप्यूटर नहीं था, यानी कंप्यूटर की सिस्टम यानी कंप्यूटर भी नहीं था, और उसमें रेफरेंस सिस्टम यानी एक तरह से जो कोड बने हुए थे, जो सी सी है डी सी के क्वेश्चन कोड है, उसमें कंप्यूटर नहीं था, कंप्यूटर ऐड किया गया है। और अब आती है लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस यानी कि बी ली बी जिसे बीलिस कहते हैं, वो उसमें है कंप्यूटर इंक्लूडिंग। आपने देखा होगा कि एक्स्ट्रा जब आप तैयारी करें या फिर आप दस किताब है, दस में से एक सब्जेक्ट आपका कंप्यूटर का मिलेगा ही मिलेगा। चाहे देखिए इग्नू से लेके चलें, इग्नू का लेके चलें हम, राशि टंडन का लेके चलें, यूपी राशि टंडन ओपन यूनिवर्सिटी का लेके चलें, वर्धमान का लेके चलें, किसी भी यूनिवर्सिटी का, चाहे हम चल रहे ये रेगुलर का लेके चलते हैं, सी सी एस का लेके चलते हैं या फिर डी यू का लेके चलते हैं, किसी का भी लेके चलिए, तो जब बी एल एस शुरू हो गया तो कंप्यूटर इंक्लूडिंग हो गया, और कंप्यूटर इंक्लूडिंग हो गया तो यहाँ पर भी आपके कंप्यूटर के क्वेश्चन पूछे जाने लगे हैं। इसलिए इस कॉन्सेप्ट को समझना आपको इम्पोर्टेंट है दोनों को। बहुत सारे स्टूडेंट ये कहते हैं जो बिलीव कर रहे हैं कि कंप्यूटर क्यों डाला गया, कंप्यूटर क्यों डाला गया, कंप्यूटर कंप्यूटर इसलिए डाला गया क्योंकि आप जब बुक को बच्चे को देते हैं उसे रजिस्टर में डालते हैं और रजिस्टर मान लीजिए खो गया, नहीं कंप्यूटर भी या फिर कंप्यूटर का भी डाटा उड़ सकता है मान लिया हमने, पर बहुत से जो हाई टेक हैं, कॉलेज हैं, यानी कॉलेज हैं, स्कूल हैं, उनमें सॉफ्टवेयरों में डाटा स्टोर होता है और उसमें अलर्ट भी रहता है कि बच्चे को उसके इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है कि आपका ड्यू डेट कंप्लीट होने वाली है। तो यहाँ पर सारी चीज़ें कंप्यूटर्स इंक्लूडिंग इसलिए किया गया कि कंप्यूटर में यानी कि इतना जो पेपर वर्क हो रहा था उसको कम करने के लिए और एक तरह से डिजिटली इन्वॉल्व करने के लिए। आप मेरे से चीज़ें सीख रहे हो तो डिजिटली सीख रहे हो या फिर आप कोई से भी प्लेटफॉर्म से आपने बुक डाउनलोड करी तो वो डिजिटली डाउनलोड की, ये थोड़ी कि आपने ऑनलाइन या फिर पेन पेपर वाली बुक डाउनलोड करी, तो डिजिटली बुक डाउनलोड करी। ये सब चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें इंक्लूडिंग होती हैं, इसलिए कंप्यूटर लाइब्रेरी को कंप्यूटर से जोड़ा गया, यानी कि लाइब्रेरी को साइंस बना दिया, कंप्यूटर जोड़ के साइंस बना दिया, bachelor in library and information science कर दिया गया। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे हम देखते हैं आज क्या जो क्लासेस है उसे देखते हैं। किस प्रकार की योजना सार्वभौमिक दशमलव वर्गीकृत है, यानी कि एक तरह से यू डी सी की बात करें, यू डी सी है तो उसका आ गया प्रे, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रह पृष्ठक। एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, मैं भले ही आपको हिंदी में पढ़ा रहा हूँ क्योंकि हिंदी स्टूडेंट बहुत हैं, मैंने ये जब बात करी थी अपने भी बहुत से जानने वालों से और इधर भी देखा था, यूट्यूब पे देखा था, तो हिंदी स्टूडेंट लाइब्रेरी में बहुत है। पर मैं आपको सलाह दूंगा, अगर आपको एग्ज़ाम पास करना है लाइब्रेरी का, यानी कि लाइब्रेरी का एग्ज़ाम पास कर, लाइब्रेरियन का एग्ज़ाम पास करना है, तो आप सीधे सीधे मान के चलिए, मेरी माने तो इंग्लिश में पढ़िए बहुत सारी चीज़ें।
यानी कि देखिए आपका मीडियम हिंदी रखिए, पर जैसे यू डी सी आ गया, सी सी आ गया, कोलोन क्लासिफिकेशन, तो कोलोन क्लासिफिकेशन को जब हिंदी में पढ़ेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं थोड़ा कह रहा हूँ कि इंग्लिश में, अब जैसे यहाँ के प्राय पृष्ठक है तो प्राय पृष्ठक चीज़ें समझ में, इसलिए मैं कहता हूँ इंग्लिश में। वैसे मैंने हिंदी में सारे आपके क्वेश्चन डाले हैं, क्वेश्चन को इंक्लूडिंग किया है जितने भी मेरे पे हो गए, और क्योंकि मैंने जब इंग्लिश और हिंदी का देखा रेशियो तो बच्चे हिंदी के बहुत है और हिंदी की चीज़ें समझ भी बच्चों को नहीं आई। अब मैं यहाँ पे दोनों क्वेश्चन डाल सकता था, पर मुझे इंग्लिश वाले क्वेश्चन थोड़े मिले नहीं क्योंकि टाइम की कमी भी और पेपर हमारा जल्दी आने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। उनमें से कौन सा संबंध पूर्व का एक नेटवर्क के रूप में एक ऐसे नेटवर्क संचालन की प्र की क्रियाओं का उपयोग करते हुए प्रदर्शित करता है, तो वो सीधे सीधे होगा P E R T. P E R T network के बारे में इंपॉर्टेंट है। अगर आपको P E R T concept दिख जाए क्वेश्चन में सीधे सीधे आंसर लगा देना पी ई आर टी। चलिए अब आता है, देखिए इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट ये है शोध गंगोत्री। शोध गंगोत्री, शोध गंगा एक ये ऐसी चीज़ है, मान के चलिए, तो ये क्वेश्चन आता है शोध गंगोत्री के ऊपर। चलिए क्वेश्चन आता है शोध गंगोत्री के ऊपर। शोध गंगोत्री, शोध गंगा, ये जो आप अगर आप बहुत से स्टूडेंट देखिए, मैं ये नहीं कहता कि बहुत से स्टूडेंट बी लीव हुए, बी लीव होंगे, एम लीव होंगे, किसी ने पी एच डी भी करी होगी, और पी जिसने एम लीव और पी एच डी करी है यानी पी एच डी वाले स्टूडेंट है, तो वो इस चीज़ का ध्यान उन्हें पता होगा शोध गंगोत्री क्या है। शोध गंगोत्री एक तरह से रिसर्च का जो जितना भी हमारा रिसर्च का डाटा होता है उस पर स्टोर होता है, उस पर बताया जाता है कि इन्होंने इस इस तरह पे यानी इस इस फील्ड में रिसर्च करी है। चाहे आप ग्रेजुएशन, पी जी और आप फिर पी एच डी कर रहे हो तब भी उसमें ये कॉन्सेप्ट होता है। तो इसका आंसर चलिए हम सीधे सीधे इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर होगा चेतावनी सेवा, यानी कि एक तरह से चेतावनी सेवा। हिंदी में इसलिए पढ़ा रहा हूँ मैं कि जब आप हिंदी में कॉन्सेप्ट यानी हिंदी बच्चे ज़्यादा हैं तो इसलिए आपको फिर उसी भारी भरकम शब्दों से गुजरना भी पड़ेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। एस आर रंगनाथन द्वारा प्रदत्त वर्गीकरण के अनुसार ऐसी घटनाओं तथ्य संकलन जो मानव मस्तिष्क द्वारा प्रत्यक्ष रूप से रिकॉर्ड की जाती है वर्गीकृत की वर्गीकृत की जा सकती है, तो वो किस में की जा सकती है? मेटो दस्तावेज, यानी कि ऑप्शन नंबर वन आ जाएगा इसका आंसर।
चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। किस वर्ष इंस्टीट्यूट यानी इफ्ला का स्थापना हुई? सीधे सीधे इफ्ला वाली बात आती है, इफ्ला, और इफ्ला की फुल फॉर्म यानी इफ्ला की जो फुल फॉर्म है कि nvs में कई बार पूछी जाती है, तो इसलिए ध्यान रखना इफ्ला की फुल फॉर्म ज़्यादा पूछी जाती है। तो इफ्ला का जो स्थापना हुई थी वो तो उन्नीस सौ सत्ताईस में, यानी उन्नीस सौ इफ्ला की फुल फॉर्म पूछी जाएगी एक तरह से, ये मान के चलिए इफ्ला की फुल फॉर्म ये लिखी हुई, तो इसलिए आप इस चीज़ का ध्यान रखना। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। कोलोन वर्गीकरण में ये देखिए, ये इसका होगा इस तरह से, ये इस तरह से पूछा गया क्वेश्चन है, एफ थ्री कंप्यूटर में नहीं आ रहा था, तो ये प्रयोग किया जाता है तो वो होता है फोस्टियोरो इंजिंग पर्सनैलिटी कॉलम आइसोलेट, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। देखिए अब मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए अगर आप इंग्लिश में पढ़ते तो इंग्लिश में आपको थोड़ा सा अलग चीज़ें मिलती। अब फोस्टियोलॉजी, अब इसे हिंदी वाला तोड़ तोड़ के फोस्टियोरियोलॉजिंग ये पढ़ेगा तो इस तरह से थोड़ा सा टाइम वेस्ट होगा, अलग अलग कॉन्सेप्ट समझेगा, तो इसलिए आपको चीज़ें समझनी पड़ेंगी। लाइब्रेरी एक ऐसा सब्जेक्ट है वो इंग्लिश में ज़्यादा समझ में आता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। इनमें से कौन से राज्य में लोक पुस्तकालय अधिनियम लागू किया गया है? तो लोक पुस्तकालय अधिनियम लागू किया गया तो वो है छत्तीसगढ़। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, निम्न में से किस मल्टी यूजर ऑपरेटर स्ट्रीम का उपयोग किया जाता है? तो वो होता है सर्वर, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा बी। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। एस ओ एल यानी सोल का वर्तमान संस्करण कौन सा चल रहा है? तो सोल का टू चल रहा है, इस चीज़ का ध्यान रखना, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जाए। सोल का S O U L soul की फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, ठीक है, कॉन्सेप्ट ये भी पूछा जाता है, सोल का वर्ष भी पूछा जाता है, सोल वन यानी वन पॉइंट जीरो का वर्ष कब आया, soul one point sorry two point zero का वर्ष, ये पूछे जाते हैं, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इतने सोल से। चलिए क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर दस कह रहा है स्टेट्समैन ईयर बुक दो हज़ार सत्रह के प्रकाशन कौन है, यानी कि कौन है उसके प्रकाशन? तो वो है यू के वाला। देखिए यू के वाले जब बात आती है यू के की तो इसमें लंदन, लंदन, पेरिस, बहुत सारी चीज़ें आती है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D. Option number D क्या कह रहा है? तो इसका आंसर है पारिवारिक मैकमिल, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर कह रहा है इंडेक्सिंग एंड एब्स्ट्रैक्टिंग पीरियोडिकल्स किस प्रकार की सूची स्रोत है? तो वो है बिब्लियोग्राफी, यानी कि बिब्लियोग्राफी की बात कही गई है, यानी कि बिब्लियोग्राफी की बात की, बिब्लियोग्राफी कल चीज़ें हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। M S R Ranganathan, S R Ranganathan द्वारा विकसित वर्गीकृत के सामान्य सिद्धांत में निम्न में से किस रूप में वर्गीकृत किया गया था? तो यानी कि ऑप्शन बारह के क्या कह रहा है, बारह का देखिए ऑप्शन नंबर हो जाएगा हमारा वर्गीकृत स्थानिक सिद्धांत, यानी कि option number sorry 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 वर्गीकृत एवं गतिक सिद्धांत, वर्ग नहीं है, ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर। हाँ सी है, नीचे सी दे रखा है तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं। निम्न में से कौन सी विस्तार, यानी कि इस तरह से ये पूछा गया है कि अनुक्रम में आउटपुट फाइल डाटा प्रदर्शित करता है, तो ये है, तो ये क्या कह रहा है अनक्रमफिस्ट डाटा, यानी आउटपुट डाटा को प्रदर्शित करता है, तो वो हो जाएगा बी एम पी, यानी कि बी एम पी। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। महाराष्ट्र सार्वजनिक पुस्तकालय अधिनियम के अंतर्गत राज्य पुस्तकालय परिषद के पद अध्यक्ष कौन है? तो वो होते हैं शिक्षा मंत्री। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। निम्न में से कौन सा पॉइंटिंग डिवाइस का उपयोग है? तो पॉइंटिंग डिवाइस का आंसर लाइट पेन। निम्न में से कौन सा B M sorry D M S यानी कि D B M S D A B M S की विशेषता क्या है? Data management sorry database management system, ये है फुल फॉर्म इसकी, डाटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम। इसे डी एम एस, इसलिए शॉर्ट फॉर्म में डी एम एस भी पढ़ा, बहुत से बच्चे डी एम एस पढ़ते हैं इसे, डी बी एम एस है इसका, इसलिए। और जब हम भी लाइब्रेरी कर रहे थे तो D M S D M S बोलते रहते थे बच्चे, तो डी एम एस जब चीज़ों को समझा तो, तो पता चला कि देखा कि डी बी एम एस है, डाटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम। और कंप्यूटर लैंग्वेज में भी आप डाटा बेस मैनेजमेंट सिस्टम पढ़ेंगे, यानी कंप्यूटर लैंग्वेज में भी डी बी एम एस मिलेगा आपको और लाइब्रेरी में भी डी बी एम एस मिलेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा एस क्यू एल।
चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कह रहा है भारत में किस वर्ष राष्ट्रीय पुस्तकालय सप्ताह मनाया मनाया गया, यानी मनाया जा रहा है या कब से मनाया जा रहा है। ये क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आ जाएंगे इसमें, आपको मैं अभी लिख के बता देता हूँ। देखिए ये पूछा जाएगा भारत में किस वर्ष से, मैं किस वर्ष से, ये तो क्वेश्चन ये वाला मिल गया हमें, किस वर्ष से मनाया जा रहा है, कौन सा वर्ष से मनाया जा रहा है, ये हमारा क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। ये यहाँ पे मिल गया। कौन सा सप्ताह है वो पूछा जा रहा है, किस लिए मनाया जाता है वो पूछा जा रहा है, किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है, ये किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है तो पता ही आपको, रंगनाथन, जो हमारे, और रंगनाथ के बारे में यही पूछा जाता है, एस आर रंगनाथन के बारे में यही पूछा जाता है कि वो किस चीज़ के प्रोफेसर थे, वो मैथ्स के प्रोफेसर थे, ये ध्यान रखना। तो इसका आंसर, चलिए आंसर तो लगा लीजिए, आंसर होगा डी नाइनटीन सिक्सटी एट से। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर एटीन, तो चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन देखते हैं। किसने guidelines in information literacy for life learning को विकसित किया, तो वो था इफ्ला, यानी इफ्ला की बात करेंगे लाइफ लाइन की। देखिए इफ्ला के बारे में बहुत सारी चीज़ें, इफ्ला ने बहुत क्वेश्चन आएंगे इफ्ला के ऊपर। इफ्ला के ऊपर अगर आपके सौ क्वेश्चन का पेपर है तो इफ्ला के ऊपर आपको पांच क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे, इतना इंपॉर्टेंट है इफ्ला। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। जब कोई व्यक्ति अपने कार्य कृत या सूची चाहता है कि उसे क्या कहा जाता है, यानी कि उसे क्या कहा जाता है सूची को, इंफॉर्मेशन नीड, यानी इंफॉर्मेशन नीड कहा जाता है। तो इंफॉर्मेशन नीड यानी कि उसे इंफॉर्मेशन की नीड है। देखिए इन्फॉर्म, अब यहाँ पे आपको मैं एक चीज़ बता दूँ, इसे नीचे, अब ये इंफॉर्मेशन नीड लिखा हुआ है, सॉरी इंफॉर्मेशन नीड क्यों लिखा गया, इंफॉर्मेशन नीड, ठीक है, इंफॉर्मेशन नीड क्यों लिखा गया, इसलिए मैं कहता हूँ कि लाइब्रेरी साइंस को हिंदी में समझना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि इंग्लिश के वर्ड आप चाहे हिंदी में ले लो चाहे इंग्लिश में दे दो, मतलब किसी भी लैंग्वेज में पेपर दे दो, हिंदी के वर्ड में भी आपको अंग्रेजी मिलेगी ही मिलेगी। यह लाइब्रेरी का पेपर है तो इंग्लिश का जो सोचते हैं कि हिंदी में पेपर देंगे, हिंदी में थोड़ा सा प्रदर्शन इसलिए बेकार होता है बच्चों का। अगर आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ेंगे, मिक्स करके पढ़ेंगे, चीज़ें समझ में भी आएंगी। मैं तो कहता हूँ हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आप क्वेश्चन सारे देखिए, ठीक है। अगर मेरे को इंग्लिश में मुझे क्वेश्चन मिलते तो मैं इंग्लिश में ही आपको समझा देता, क्योंकि हिंदी में क्वेश्चन ज़्यादा चीज़ें समझ में आपको नहीं आती।
खासकर लाइब्रेरी साइंस में। चलिए आगे चलते हैं, क्योंकि बच्चों की डिमांड है, क्योंकि हिंदी में ज़्यादा बच्चे हैं तो इसलिए हिंदी में क्वेश्चन लाना भी इम्पोर्टेंट होता है। अगर सब अंग्रेज बन जाएंगे तो हिंदी वाला या इंडिया को भारत बोलने वाला कौन रह जाएगा, इसलिए थोड़ा सा हिंदी में भी हमें लेके चलना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, इनमें से कौन सी बुक सिलेक्शन टूल है, यानी कौन सा बुक सिलेक्शन टूल है, तो इंडियन नेशनल बिब्लियोग्राफी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस लेके चलते हैं। शैक्षणिक पुस्तकालय की सूची सेवा के विकास के लिए नाइनटीन नाइंटी वन ने यू जी सी ने क्या कदम उठाया, तो वो क्या कदम उठाया था, इफ्ली, यानी क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर हो जाएगा इफ्लनेट, यानी कि इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी नेटवर्क। इम्पोर्टेंट है इंफॉर्मेशन, यहाँ से I N F से इंफॉर्मेशन, एल I B से लाइब्रेरी और एन ई टी से नेटवर्क, इंफॉर्मेशन लाइब्रेरी नेटवर्क का उपयोग किया। इससे आप ये पूछा जाता है if net का जो डाटाबेस है वो कहाँ पे है, ये पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं, एक यूज़र को सब्जेक्ट, तो ये कह रहा है कि एक यूज़र को subject coverage of chemical subjective को समझने में मदद की जाती है तो उसे क्या कहते हैं, तो वो होते हैं यूज़र असिस्ट, यानी कि एक तरह से यूज़र असिस्ट की कॉन्सेप्ट है, यूज़र असिस्ट का कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं, उनमें से किस एक कंप्यूटर की पांचवी पीढ़ी के अंतर्गत श्रेणीबद्ध किया गया है, तो वो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। यानी कि आपसे देखिए कंप्यूटर की पीढ़ी, कंप्यूटर की जो पीढ़ियां हैं आपको पता होनी चाहिए, यानी कि पीढ़ी पीढ़ियां जो पता होनी चाहिए, पहले में क्या है, दूसरे में क्या है, तीसरे में क्या है, चौथे में क्या है और पांचवे में क्या है। पांचवे में ए आई आ गया है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, पहले वैक्यूम ट्यूब, फिर ये सब सारी चीज़ें बताए आपको पता है, सर्किट, इंटीग्रेटेड सर्किट आया, वैक्यूम ट्यूब है, ये सब चीज़ें आपको कॉन्सेप्ट से पढ़नी होंगी और पीढ़ी दर पीढ़ी पढ़नी होंगी, ये आपको अभी बता देंगे। अभी पहले क्वेश्चन लेके चलते हैं, क्वेश्चन में क्या क्या चीज़ें आ रही हैं। देखिए अब जो आप ये सोचते थे कि क्वेश्चन किस तरह के आते हैं, भारी भरकम भारी भरकम क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ पे क्वेश्चन की लैंग्वेज इस तरह की मिलेगी हिंदी मीडियम वालों के लिए तो आप समझ ही नहीं पाएंगे, इसलिए मैं क्वेश्चन ही लेके चल रहा हूँ पहले। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या है, उनमें से किसने यू डी सी को सबसे पहले विकसित किया, तो यू डी सी को विकसित करने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये आपको पता होना चाहिए यू डी सी का विकसित किसने की, तो इनका नाम है पार्ट ऑटलैंड, यानी पार्ट ऑटलैंड, यानी कि इसका यू देखिए यू डी सी D D C, C C, इनका तो तीनों का नाम याद कर लेना किसने विकसित किया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। वह कौन सा क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन अब एक चीज़ और मैं बता दूं इसमें, इनके जो आप ये जो विकास की बात कर रहे हैं यानी कि इनका किसने विकास किया, उसके बाद ये भी आपसे पूछा जा सकता है वर्ष, वर्ष पूछा जा सकता है कि वर्ष में, और इनमें अंतर ज़्यादातर पूछा नहीं जाता वैसे, पर आपको यही पता होना चाहिए अंतर क्या क्या है। यू डी सी, डी डी सी और सी सी कहाँ की हैं ये पूछा जाता है, वर्ष पूछा जाता है, और किसने इनका विकास किया ये पूछा जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें आप खास। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह कह रहा है वह कैटलॉग। देखिए अब आगे वही बात जो मैं कह रहा था, इंग्लिश में ही बोलते हैं कैटलॉग, जिसमें कुछ एंट्री यानी एंट्री संख्या में और कुछ एंट्री वैसे होती है, उसको क्या कहते हैं, यानी किस रूप से माना जाता है, सीधे सीधे आ जाएगा सी सी क्लासिफिक वर्गीकृत कैटलॉग यानी classification catalogue. Question number sixty twenty six देखते हैं, इनमें से कौन सा वेड विडिट क्या है, बेट विडिट के माप की इकाई है, तो वो हो जाएगा बिट्स। देखिए क्वेश्चन इतने भारी भरकम मिलेंगे आपको जो आपको समझ में नहीं आएंगे, इसलिए मैं बिल्कुल वही क्वेश्चन रखे, ये प्रीवियस क्वेश्चन ही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। ट्वेंटी सेवन इनमें से कौन सा भारत के विज्ञान विज्ञान और प्रौद्योगिकी दस्तावेज के अनुवाद सेवा प्रदान करता है, तो वो होगा सबसे पहला निस्केयर दिल्ली। आपसे पूछा जाता है निस, इससे भी रिलेटेड आपको क्वेश्चन बताया था, निस्केयर वर्ष पूछा जाएगा, कहाँ पर है, दिल्ली में आपको पता चलेगा, कब आया ये पूछा जाएगा, किसने इसका वो किया, तो इस चीज़ का चीज़ें आपको पता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देख रहे, कैटलॉगिंग में निम्न में से नियम दो या दो से अधिक संभावित विकल्प के बीच विशेष प्रकार की घटना संपूर्णता से अंकुरित अर्थव्यवस्था को पसंद करने के लिए शासित होती हैं, तो वो हो जाएगा लॉ ऑफ फ्रीक्वेंसी यानी कि लॉ ऑफ परसिमोनी, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखते हैं। एस आर रंगनाथन के अनुसार संदर्भ सेवा जो अविशिष्ट सिद्धांत और सामान्यताओं से सिद्धांत सॉरी संबंधित है, लेकिन विशिष्ट भागों में आसानी से लागू नहीं की जा सकती, को क्या कहते हैं, तो वह सामान्य पठन के लिए सामान्य सहायता, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं, निम्न में से कौन सा वर्ष उन्नीस सौ दस के बड़ौदा स्टेट लाइब्रेरी एसोसिएशन यानी प्लानिंग बड़ौदा स्टेट लाइब्रेरी से संबंधित है, तो वो हो गया विलियम ए वार्डन, यानी कि उन्नीस सौ दस में। देखिए उन्नीस सौ दस की बात की गई है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं, इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम मशीन इंटरफेस और ओपन सोर्स है? तो ओपन सोर्स आपको पता ही है, लिनक्स है, लिनक्स, इसका आंसर हो जाएगा लिनक्स। ऑपरेटिंग सिस्टम अगर पूछा जाता है ओपी, ऑपरेटिंग सिस्टम में कौन कौन से है? विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम है, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम है, आईओएस ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। चलिए question number twenty three thirty two देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं, अन्य ऑपरेटिंग स्टोरेज मीडिया की तुलना में वॉर्म की अनिवार्य विशेषता क्या है? तो वो है एक बार में कई रिकॉर्ड का अंतःकरण करना। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्न में से कौन सा टोम तकनीक यानी तीस सॉरी अस्सी बटे बीस नियम के निर्देश के बारे में आपको बताती है? तो वो हो जाएगा पेट्री एंट्रोलाइजिंग चार्ट, यानी कि ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। अब देखिए आपके सामने ये वो क्वेश्चन है जो आए हुए, देखिए ये वो क्वेश्चन है जो आए हुए हैं, यानी कि ये लाइब्रेरी के पेपर में ही आए हुए क्वेश्चन है, वही उठाए हैं मैंने, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। देखिए अब आप देख लीजिए, आपको ये क्वेश्चन अगर पढ़े जा रहे हैं तो इस तरह के ही क्वेश्चन आपको मिलेंगे और हंड्रेड एंड वन परसेंट में मिलेंगे। लाइब्रेरी में कभी भी क्वेश्चन चेंज नहीं होता, क्योंकि अखबार जैसे हिस्ट्री हो गया, पॉलिटिकल हो गया, इसमें अखबार का बेटा जो है वो वही रहेगा, तो लाइब्रेरी में भी टी ओ एम तकनीक वही रहेगी, सी सी वही रहेगा, तो इसलिए इतने भारी भरकम शब्द को झेलना आपको या पचाना आना चाहिए। जे के खन्ना द्वारा शुरू की गई भारतीय भारत में विशेष पुस्तकालय का विस्तार सीधे तौर पर संबंधित है औद्योगिक विकास से, यानी कि औद्योगिक विकास से। ठीक है, चलिए आगे चलें। डीवी दशमलव वर्गीकरण यानी डी डी सी के संख्या अट्ठाईस का प्रयोग होता है, यानी देखिए अब आपको मैंने कहा था ना कि इंग्लिश में होना चाहिए डी डी सी, अब आपको ये डी डी सी समझ में आ गया, और डी वी डेसिमल वर्गीकरण, यहाँ वर्गीकरण समझ में आएगा या नहीं आएगा? वर्गीकृत या वर्गीकरण जो चीज़ें हैं वो भी हिंदी वालों के लिए ये समझ में, वर्गीकृत और वर्गीकरण दोनों में से कोई सा मिल सकता है। तो इसका आ गया पाठ एवं अन्य इन्फेक्ट मीडिया के यानी इंफॉर्मेशन मीडिया के बारे में कहा गया है के लिए उपयोग किया गया जीरो टू एट। अब आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, देखिए इन डी डी सी में आपको एक से लेके लास्ट तक सारी चीज़ें सीख लेनी है, यानी कि सौ सॉरी सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, इनके अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें सीख लेनी। पहले ये सीख पहले ये चीज़ें सीखिए, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, इनमें किस किस से है, फिर इसके अंदर की दस पे क्या है, बीस पे क्या है, तीस पे क्या है, ये सीखिए। इस तरह सीखेंगे आप, डी डी सी पूरी याद हो जाएगी। और आप भाई डी डी सी देखिए <clears throat> library में D D C, U D C, C C, हमारे इंडिया में डी डी सी और सी सी ज़्यादा चलती हैं, और डी डी सी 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 आपको पूरी याद कभी नहीं होगी। भाई जब हम नंबर भी डालते हैं तो डी डी सी में पूरा मेन नंबर आज तक कोई नहीं डालता, वो तो जो चार लाइब्रेरी इंडिया में वही डालते हैं, वो भी आप वहाँ पे भी जाके देखेंगे तो उसमें भी दिक्कत मिलेगी। पर जो नंबर है वो डी डी सी के मेन नंबर है, और मेन नंबर यहीं से शुरू होता है। आपको सौ में पता होना चाहिए क्या है, दो सौ में पता होना चाहिए क्या है, तीन सौ में पता होना चाहिए, चार सौ में, पाँच सौ में, छः सौ में, सात सौ में, आठ सौ में, नौ सौ में, इनमें क्या क्या है। तो इसलिए आपको डी डी सी और यू डी सी के बारे में पता होना चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखते हैं, सॉरी थर्टी सिक्स देखते हैं, छत्तीस देखते हैं। इनमें से किस अंक पद्धति संकलन है, यानी कि किस अंक में कार्य मूल्यांकन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। फाइन प्रबंधन एक कार्य है, तो क्या है, फाइन प्रबंधन एक कार्य है, तो वो हो जाएगा संचलन पद्धति, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, आगे क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखते हैं। वर्गीकृत catalogue code specific specific edit colon number entry, यानी कि ये क्वेश्चन देखिए डेली लाइफ से अगर आप लाइब्रेरी में इंक्लूडिंग होंगे तो ये आपको पता होगा। तो ये जो कॉन्सेप्ट है कि वर्गीकृत की कैटलॉग किस रूप में परिभाषित किया गया है, तो वह <coughs> sorry France reference entry, reference entry के बारे में बात की गई है। एक चीज़ और देखिए, अब हमारा पेपर है अट्ठाईस शुरू हो जाएंगे nvs के, जो समस्या मुझे हो रही है यानी कि एक तरह से कॉफ कोल्ड यानी कि खांसी जुकाम, या इस चीज़ से भी बचे रहना, तभी पेपर दे पाओगे, नहीं तो वहाँ पे वही आएगा कि आप कोविड का टेस्ट कराओ, इसका टेस्ट कराओ, उसका टेस्ट कराओ। प्रबंधन सिद्धांत डिस्क्रिप्टिव डी कोर्स का अर्थ है क्या है? ग्रुप तो वो है ग्रुप स्पिरिट। डी कोर्स की बात आए तो ग्रुप स्पिरिट आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखते हैं। वह कौन सा सेवा का प्रकार है जो यूजर से वास्तव से सूचना लेता है और उसे पूर्ण यूजर इसकी मांग के लिए सूत्रीकरण करने की दिलचस्पी देता है? तो वो होगा सूचना प्रसार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। <coughs> सॉरी। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं। भारत के साहित्यिक कृति कॉपीराइट की रक्षा के लिए कौन सी शर्त है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लाइब्रेरी साइंस वालों के लिए इंपॉर्टेंट। कॉपीराइट के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा, यानी कि copy R I G H T right के ऊपर क्वेश्चन मिलेगा ही। तो क्वेश्चन क्या कहता है, साहित्यिक कृति के लेखक की मृत्यु के वर्ष से साठ वर्ष तक तक के उसके साठ वर्ष के बाद की बात कही गई है तक, ठीक है, यानी साठ वर्ष जैसे ही खत्म हो जाएंगे मृत्यु के बाद, यानी कि दो हज़ार, कोई मान लीजिए दो हज़ार में मरा और उसके दो हज़ार साठ जैसे पूरे हो जाएंगे तो आप उसकी कॉपीराइट वाली चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, वो कॉन्सेप्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखते हैं, किस वर्ष और यानी कि अभी आपको एक चीज़ और बता दूं मैं, तो जो ये था एक ग्लोबल, सॉरी रुक जाइए, एक ग्लोबल पब्लिक डाटाबेस डोमेन ये है इस, और आपसे ए जी आर I S की फुल फॉर्म जब पूछी जाएगी वो हिंदी में नहीं पूछी जाएगी, इंग्लिश में पूछी जाएगी, तो इसलिए इंग्लिश में याद करना। जितनी फुल फॉर्म है लाइब्रेरी साइंस में इंग्लिश में याद करना, क्योंकि वह इंग्लिश में ही मिलेगी। जैसे इफ्लेनेट की फुल फॉर्म इंग्लिश में मिलेगी, और मॉड्यूट और किसकी है फुल फॉर्म, इसरो, जैसे जितने भी सारी चीज़ें हैं, जैसे आर्गनेट की है, ये इन सब चीज़ों की फुल फॉर्म इंग्लिश में ही मिलेगी, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। इसकी अब ये पूछा आरंभ कब हुआ था, इसका आंसर है उन्नीस सौ पचहत्तर में। चलिए आगे चलते हैं। एक पृष्ठ की चार अथवा खुले पन्ने के टिपिंग की मरम्मत की जाती है तो उसे क्या कहते हैं? फेडरिंग, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं। ये जब यूज़र को किसी विषय पर लगभग सभी संदर्भ साहित्य की आवश्यकता होती है तो ऐसे व्यक्त में क्या करा जाता है? तो वो हो जाता है एक्सिस्टिंग एक्सप्रेशन। तो इसका आंसर हो जाएगा एग्जॉस्टिंग अप्रोच, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव देखते हैं। क्वेश्चन फाइव क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव क्या है? नोटेशन के संदर्भ में कार्डिनल वैल्यू का अर्थ है, तो वो है संख्यात्मक मान जिससे प्रत्येक अंक साहित्य करता है, तो यानी ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे चलते हैं, फोर्टी सिक्स कहते हैं। फोर्टी सिक्स क्या कह रहा है? किस प्रकार का database library literacy and information science है? तो वो है क्या है? सूचीकरण, यानी कि सूचीकरण की बात करेंगे। देखिए सूचीकरण इसलिए है क्योंकि सूची लाइब्रेरी में सूची इकट्ठी करी जाती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन देखते हैं, यूज, चलिए फोर्टी वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन कह रहा है serious list of subjective headings का प्रकाशन पहली बार कब हुआ? तो वो होता तेईस में, यानी कि उन्नीस सौ रुकिए उन्नीस सौ तेईस की बात की गई, यानी कि उन्नीस सौ तेईस में। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखते हैं। अप्रकाशित themes and digiting. Question number forty eight में सीधे सीधे बात करा है, इतना घुमा फिरा के बात नहीं करता मैं। थीसिस और डिसर्टेशन की बात करें किस रूप में वर्गीकृत की जाती है, तो वो आपको पता होगा ग्रेड लिटरेचर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देखते हैं। प्रिंट से इलेक्ट्रॉनिक सूचना संसाधनों के स्थानांतरण के निम्न में से किस एक तरह के एक परिवर्तन के रूप में वर्गीकृत किया जाता है? तो आंतरिक परिस्थिति, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। <clears throat> Question number last देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन हमारा पचासवां। इतने क्वेश्चन देखिए, ज़्यादा क्वेश्चन मत देखिए, अभी इतने क्वेश्चन को बचाइए। देखिए कितने क्वेश्चन आपको मिले, पचास क्वेश्चन मिले, और पचास क्वेश्चन में भी आपको जो पहली बार लाइब्रेरी का पेपर दे रहा होगा तो उनमें से एक भी उसे क्वेश्चन पल्ले नहीं पड़ा होगा। मैं कह रहा हूँ, खुद कह रहा हूँ मैं, इस चीज़ को पल्ले नहीं पड़ा होगा। क्यों नहीं पड़ा होगा? क्योंकि इन सब चीज़ों में लाइब्रेरी हो गया, हिस्ट्री पॉलिटिकल हो गया, बहुत सी चीज़ें। देखिए लाइब्रेरी में हिस्ट्री पॉलिटिकल में तो चलो मान लीजिए हम हिंदी में चल जाती है, लाइब्रेरी में नहीं चलता। चाहे आप किसी भी तरह से मान के चलिए कि लाइब्रेरी में हिंदी में आप नहीं पढ़ सकते, बहुत सारी चीज़ें। क्वेश्चन नंबर चलिए पचास देखते हैं। महाराष्ट्र के किस विश्वविद्यालय में सबसे पहली बार लाइब्रेरी प्रशिक्षण की शुरुआत की गई थी? तो वो होगा मुंबई विश्वविद्यालय। और एक चीज़, हाँ, सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, बी लीव सबसे पहली बार कहाँ शुरू करी थी? सी लीव सबसे पहले बार कहाँ शुरू की गई थी? एम लीव सबसे पहली बार कहाँ शुरू की गई थी? और लाइब्रेरी में पीएचडी कहाँ से शुरू की गई थी? ये सब चीज़ें आपको पता होनी चाहिए और ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, हल्के मत लेना, ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चार चीज़ें लिखी है, कहाँ शुरू कर गई थी और किस वर्ष शुरू गई थी। इंपॉर्टेंट नोट्स बना लीजिए, चाहे जितनी चीज़ें मुझे याद आती जा रही है मैं आपको बताता जा रहा हूँ, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना। लाइब्रेरी में बहुत सारे कॉन्सेप्ट इस तरह के कॉन्सेप्ट है कि कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है और पूछा कहीं से भी जा सकता है, भले ही कहीं से पूछा, पर उसका सिलेबस ये पता है कि जैसे हमें ये पता है कि छब्बीस अक्षर होते हैं ए टू जेड में, तो यहाँ पर भी हमें ये पता है कि यहीं से पूछा जाएगा, ठीक है। इसलिए हमें धक्के खाने की ज़रूरत नहीं है कि इधर से पूछो या इधर से पूछो, ये क्वेश्चन आ गया, ये क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन वही रहेगा, ठीक है बच्चों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो भी मिलती रहे, और शेयर कर दीजिए जिससे आपके दोस्त भी इससे जुड़ सके, ठीक है बच्चों। Thank you.